दूस्तों क्या आपको पता है जो आप अपने फोन का यूज कर रहे हैं वह आपके लिए कितना हार्फुल हो सकते हैं आप इस फोन के अडिक्शन से चाह कर भी दूर नहीं रह सकते हैं आप जहां भी देखते हैं ने किवल तीन एज और कॉलेज अस्टुडेंट बलकि सभी ल टेक्णोलोजी रूज मर्रा के जिंदगी में तेजी से इंपोर्टन ड्रोल इंभाय जा रहे हैं बहुत से लोग को बीना फोन की जीना मुश्किल और परसान करने लगा है ऐसा लगता है कि जैसे जैसे मोवाइल फोन मार्केट में बढ़ रहे हैं वैसे वैसे का फोरकास्ट के डेटा से पता चलता है कि 2018 में एस्टिमेट 48.52 मिलियन लोग अस्मार्टफोन का यूज कर रहे थे जो कि 2019 से बढ़कर 50.31 मिलियन हो गया था और वही 2015 की बात करें तो 41.09 मिलियन यूजर ही थे यानि कि 3 सालों में लगवक 25% से अधीक यूजर बढ़ गए है दोस्तो आप इमेजिन किजिए कि आप अपना फोन आज खो देते हैं तो आपका जीवन कितना अलग होगा क्या आप जानते हैं कि बीना फोन के कैसे गुजरा जाता है क्या आप जानते हैं कि इस सोसल लाइब से जीवन पर क्या इंपक्ट पड़ा है वे दिन गय जब लैंड लाइन पर फोन या फैमिली के साथ सभार उनाज किया जाता था आजकल अपने फ्रेंड और फैमिली को देखने का प्लैन काफी हद तक टेकनोलोजी के माधियम से किया जाता है चाहे वाट टेक्स्ट मैसेजिंग हो भाट सब फेस्वूप मैसेंजर कॉल या यहां तक कि आपके डिवाइस पर इमेल के माधियम से होने लग रहे हैं कि अगर हम इसके बीना एक दिन जाकते तो कैसा होता साध हमारे जीवन बेहतर के लिए बदल सकते हैं दोस्तो हम इस बात को लेकर उत्त सुखाएं कि क्या होगा अगर कोई परसन कम से कम एक बीक तक बीना फोन के जीवन बेतीत करे तो उसमें क्या चेंजिस देखने को मिलेगा दोस्तो पहले तो आप अपने फोन का जीूँज नहीं कर रहा है उसको लेकर आप खोबिया महसूस कर सकते हैं दोस्तो एक आई स्टाड़ी से पता चला है कि जो लोगा स्मार्ट फोन की एडिक्शन का सिकार होते हैं वे लोग ज़्यादा तरुदास और खुरुदित मसूस करते हैं हलांकि जब आप पहले से ही काम के लिए बाहर हों तो अपने फोन को घर पर अपना फोन भूल जाने की याद रखने की कोसिस करें आप चिंता की भावना अनुभब कर सकते हैं दोस्तो इसी मामले को नोफोबिया कहा जाता है बेसिकल यह है एक साइकोलोजिक कंडिसन है जब लोग अपने मौईल फोन से अलग होने का डर होता है तो ऐसा लगता है कि आप दुनिया से अलग हो गए हैं दोस्तो अगर आपका mobile phone का device काम करना बंद कर देता है तो नोफोबिया का अनुभव कर सकते हैं जैसे कि चिंता भै पैनी का केलापन, respiratory alternations, trembling, sweating यानी की पसीना आना दोस्तो ये सब इस बात पर निर्वर करता है कि आप कितनी तेजी सनोफोविया का छुटकारा पाने में सच्छम है दोस्तो आप विश्वास नहीं करेंगी कि आप हर दिन में अपने phone पर कितने घंटे बिताते होंगे दोस्तो जैनरल आप behavioral addiction में पबलीश एक नए सर्वे के नुसार येंग बोमे ने अपने cell phone पर दिन में और सतन दस घंटे बिताती है आप इन दस घंटों में बहुत कुछ कर सकते हैं आप पेरिस के लिए उडान भर सकते हैं एक बहुत सी सांदार रात की निंद ले सकते हैं या फिर आप orange the blue black का पूरा सीजन देख सकते हैं और लाइन सर्वे के लिए वाइलर उनुवर्सिटी के रिसर्चर ने 164 कॉलेजों के student के उनके cell phone की habit के अधार पर चुना गया फिर उन्होंने देखा कि ज्यादातर महलाएं अपने phone पर 10 गंटे बिताती हैं और साथ में पूरुस 8 गंटे बिताते हैं कुल मिलाकर 60% ने अपने device के डिक्ट होने की बात सुविकार की और जब उनके पास phone नहीं होते तो वे उतेजित हो जाते हैं दोस्तो यहां बात आती है कि वे लोग 10 गंटे समय को कैसे बरबात कर रहे हैं रिस्पोडेंट्स ने सबसे अधिक टाइम टेक्स्टिंग दीन में करीब 94.6 मिनट टाइम अस्पेंड करने की रिपोर्ट दी इसके बाद इमेलिंग तक रिवन 48.5 मिनट फेस्बुक 38.6 मिनट और सौंग 26.9 मिनट सुनने के बाद रिसर्चन ने देखा कि प्रिंट्रेस्ट और इंस्टाग्राम सबसे अधिक्टिव एक्टिवीडिज में से एक है तोस्तो साइकलोजी प्रोफेसर डिस्ट्रैक्टेड माइंड के ओथर लेरी रोसन ने CNBC को बताया कि ज्यादा तो लोग हर 15 मियट या उससे कम समय में अपने फोन को चेक करते हैं भले ही उनके पास कोई अलर्ट या नोटिफिकेशन नहीं आया हो वो तब भी अपने फोन को चेक करते हैं लेरी रोसन के आगे रिसर से पता चला की बढ़ती चिंता के अलावा नोटिफिकेशन और फीड चेक करने की कमपलेसिब लोगों को धियान केंदरित करने की अविलिटी को इंटरफ्रेंस करती है दोस्तो क्या आप जानते हैं कि यह जो हमारे फोन में टाइम बेस्टिंग के अलावा भी साइकलोजी परिसानी भी है जो आपके फोन पर बहुत अधिक समय बिताने से आती है दोस्तो कई सारी स्टेडिय से पता चला है कि सोसल मीडिया आपके मेंटल हिल्थ के लिए खराब हो सकते हैं और फेस्बूक ने हाल में ही इस बात को लेकर असेप्ट भी किया था कि इसके सोसल नेटवर्क का पैसिव यूज लोगों को नेगेटिव मूड में छोड़ सकता है रिसेर्चर्चर्च आभी भी पता लगाने की कोसिस कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में इतना टाइम और इनरजी लगाने में कौन से लॉंग टर्म इफेक्ट पढ़ रहे हैं दोस्तो डॉक्र कैफर का कहना है कि हमारे जीवन में लोगों के साथ रियल कनवर्सेशन के साथ हमें लेस बेसेंट बना सकता है दोस्तो यह तो हमें पता है कि स्मार्ट फून हमारे माइड के लिए कितना ज़्यादा हालपूर हो सकते तो हम इसे कैसे बस सकते हैं ब्रेण हेल्थ को बहतर बनाने के लिए आपको अपने स्मार्ट फून को पुरी तरह से बंद करने की यरुρωत नहीं है दोस्तो यहां पर important बात आती है कि आप अपने phone और other devices और person interactions को समय देने से बचना है दोस्तो कुछ लोगों का अपने phone से social media apps को अटाना या उससे site पर time limit को enable करने वाले software को download करने से help मिलता है दोस्तो जैसे जैसे आप अपने phone पर समय देना कम कर देते हैं वैसे वैसे आपके mental clarity और mental health increase होना शुरू हो जाता है दोस्तो कैलिफॉर्निय अनुवर्सिटी सैन फ्रेंसिस्को के एक studies में पाया गया कि COVID महामारी के दोरान अमेरिका की सोरा वस्ता के बच्चों को screen time दोगना हो गया रिसर्चर ने देखा कि USA में 12-13 साल के बच्चों ने अपने नान स्कूल से related screen time मैट 2020 में दोगना कर 7.7 घंटे कर दिया जबकि महामारी से एक दिन पहले यह सिर्फ 3.8 घंटे ही थे दोस्तो सबसे बड़ा desktop screen time consumers सौथ अपरीका में हैं जो की अपने computer पर हर दिन लगवक 5.37 मियट screen time पंजूब करते हैं दुनिया भर में average users अपने computer screen को देखने में लगवक 3.14 मिनट और अपने mobile phone को देखने में आलमोच 3.43 मिनट समय खर्च कर देते हैं